नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं अच्छे होंगे। मेरा नाम है सनोज कुमार, Umang Study में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं RRB NTPC and group D के बारे में। तो क्या है जानकारी, सारी जानकारी आपको डिटेल में मालूम चल जाएगी। उससे पहले यदि अगर अभी तक आपने Umang Study यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की हर पल की अपडेट के लिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है फ्रेंड। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन क्या है, जैसा कि आप सभी स्टूडेंट्स को पता है आज थर्टी फर्स्ट मार्च है और जो टेक्स्ट बुक की तरफ से अंतिम अवसर सेल लाया गया है ये थर्टी फर्स्ट मार्च बारह बजे रात को समाप्त हो जाएगा और अभी लगभग रात के आठ बज चुके हैं, यानी कि मात्र चार घंटे का समय बचा हुआ है। अगर अभी भी आपने इस ऑफर का लाभ नहीं उठाया, और ये जो ऑफर है ये बहुत ही ज़्यादा स्पेशल ऑफर है फ्रेंड, क्योंकि जो एक अप्रैल से आप लोगों का जो वन ईयर का टेक्स्ट बुक पास है वो आप लोगों को मिलेगा थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, जबकि अभी आप सभी स्टूडेंट्स को आज रात बारह बजे तक दो ईयर का टेक्स्ट बुक पास मिलेगा मात्र दो सौ चौबीस रुपये में। यानी कि आपका जो टेक्स्ट बुक पास है फिर आ, ये अगले एक साल में भी एक्सपायर होने वाला है, तो भी अभी जो चार घंटा है यही आपके लिए बेस्ट टाइम होगा टेक्स्ट बुक पास को परचेज़ करने का। और आपने देखा होगा हम लोगों ने बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल कैंडिडेट्स का इंटरव्यू किया है, चाहे वो RRB NTPC के पोस्ट पर हो, चाहे ग्रुप डी के पोस्ट पर हो, चाहे वो एसएससी के किसी एग्जाम को क्रैक किया हो। सभी स्टूडेंट्स ने कहा है किसी भी परीक्षा की तैयारी में मॉक टेस्ट का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। इसलिए जो भी स्टूडेंट्स इस ऑफर का लाभ उठाना चाहते हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको एक लिंक पिन किया मिलेगा, उसने पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमारा Coupon Code UMANG10 लगाना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के लगातार हमारे पास क्वेरी आ रही है कि सर हम लोग दो सौ चौबीस रुपये में टेक्स्ट बुक पास को परचेज़ नहीं कर पा रहे हैं। आप लोग बिल्कुल परचेज़ कर पाएंगे, आपको कुछ भी नहीं करना है। जैसे ही आप लोग कूपन परचेज़ वाले ऑप्शन में जाएंगे, वहाँ पर जो Coupon Code है UMANG10, इसको लगाना आप लोग बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। और यहाँ पर हमेशा टेक्स्ट बुक की तरफ से आप सभी स्टूडेंट्स के लिए कुछ ना कुछ स्पेशल लाया जाता है। तो इस बार क्या किया जा रहा है टेक्स्ट बुक की तरफ से कि हर घंटे एक लकी यूजर को, यानी कि लकी स्टूडेंट को एक स्मार्टफोन दिया जा रहा है, क्योंकि अभी के टाइम में स्टूडेंट्स के लिए सबसे ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट होता है तो स्मार्टफोन होता है, क्योंकि अभी के टाइम में बहुत बड़ी संख्या में जो स्टूडेंट्स होते हैं वो ऑनलाइन प्रिपरेशन करते हैं। और टेक्स्ट बुक की तरफ से हमेशा कुछ ऐसी चीज़ें स्टूडेंट्स को दी जाती है जो स्टूडेंट्स के प्रिपरेशन में उनको हेल्प करे। तो जाइए बिना कोई देरी किए हुए इस ऑफर का लाभ उठाइए और अपनी तैयारी को एक नया बूस्ट दीजिए, नया आयाम दीजिए, ताकि इस बार आपका भी फाइनल सिलेक्शन हो सके। तो वीडियो को स्टार्ट करने के लिए फ्रेंड्स हम लोग आ चुके हैं Umang Study के ऑफिशियल Telegram Channel पे। पहली जो नोटिस हम लोग दिखाने वाले हैं वो आप लोग RRB NTPC के रिगार्डिंग दिखाने वाले हैं। हालांकि कोलकाता के ग्रुप डी के स्टूडेंट्स भी बहुत बड़ी संख्या में इंतजार कर रहे हैं ग्रुप डी के पैनल का, तो उनका भी पैनल आ जाएगा, मुझे नहीं लगता कि बहुत ही ज़्यादा समय लगने वाला है। भारत सरकार, रेल मंत्रालय, रेलवे भर्ती board Kolkata, okay, railway recruitment board Kolkata. यहाँ पे आप लोगों का वेबसाइट एड्रेस है, यहाँ पे फ़ोन नंबर है। सेंट्रलाइज एम्प्लॉयमेंट नोटिस वन दो हज़ार उन्नीस जो कि आप लोगों का एनटीपीसी का है। Provisional part panel for part panel of level three and level two post of C N number one दो हज़ार उन्नीस, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोगों का pay level three of seven C P C, railway है ईस्टर्न, पोस्ट है commercial cum ticket clerk category number nine. यहाँ पे टोटल आप लोग का आठ कैंडिडेट्स हैं। उसी तरह से हम लोग बात करते हैं पे लेवल three of CPC Southern Railway South Eastern, ठीक है, पोस्ट है कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क, यहाँ पर टोटल एक कैंडिडेट है। उसी तरह से हम लोग आगे बढ़ते हैं, पे लेवल टू है इसमें और रेलवे है आप लोगों का ईस्टर्न, यहाँ पे अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट है, कैटेगरी नंबर टेन, ठीक है, यहाँ पे टोटल आप लोगों को ट्वेंटी एट कैंडिडेट्स है। उसी तरह से आगे बढ़ते हैं हम लोग, pay level two of seven C P C, ये साउथ ईस्टर्न है, पोस्ट है आप लोग का अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट का है, कैटेगरी नंबर टेन, यहाँ पे टोटल आप लोग का बाईस स्टूडेंट है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं pay level two of seven C P C, railway है ईस्टर्न, पोस्ट है आप लोग का junior clerk cum typist category number ग्यारह, ठीक है। यहाँ पे आप लोग का टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स की बात करते हैं तो इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे चलेंगे तो टोटल यहाँ पे आप लोग का वन नाइन्टी फाइव कैंडिडेट्स है। नेक्स्ट आप लोगों का pay level two South Eastern, post है junior clerk cum typist category number ग्यारह, यहाँ पे टोटल आप लोग का ट्वेंटी फोर कैंडिडेट्स हैं। नेक्स्ट है pay level two metro railway Kolkata, post है junior clerk cum typist category number ग्यारह, यहाँ पे टोटल आप लोग का थ्री कैंडिडेट्स हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पे लेवल टू, ठीक है, रेलवे है सी एल डब्ल्यू, पोस्ट है junior clerk cum typist category number ग्यारह, तो टोटल यहाँ पे आप लोगों का ग्यारह। ओके, नेक्स्ट देखिए पे लेवल टू रेलवे है ईस्टर्न, पोस्ट आप लोग का junior time keeper category number बारह, ये हो गया टोटल आप लोगों का पाँच, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग का पे लेवल टू रेलवे है ईस्टर्न, पोस्ट आप लोग का ट्रेन क्लर्क कैटेगरी नंबर तेरह, टोटल यहाँ पे आप लोगों का पाँच, ठीक है। यहाँ पे डेट है इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस, चेयरमैन आरआरबी कोलकाता। अगली जो अपडेट आ रही है वो ग्रुप डी के रिगार्डिंग वेस्टर्न रेलवे की तरफ से आ रही है। यहाँ पे देख सकते हैं RRC W R C N R R C one दो हज़ार उन्नीस, provisional part panel one, detail of post division unit allotted to non P W D candidates. Okay, यहाँ पे देखिए serial number one selected as unreserved. यहाँ पे सबसे अच्छी बात क्या गई है, ओवरऑल मेरिट और कम्युनिटी मेरिट दोनों यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो ओवरऑल मेरिट इनका दो है, लेकिन इनका अपने कम्युनिटी में मेरिट कितना है तो नंबर वन पे ये कैंडिडेट है। लेकिन इसका जो पोस्ट अलॉटमेंट किया गया वो कौन से कैटेगरी में किया गया है, तो अनरिजर्व कैटेगरी में किया गया है। रोल नंबर इनका ये है, नाम इनका राजीव तलुकदार जो भी है, इनका पिताजी का भी नाम दिया हुआ है, डेट ऑफ बर्थ भी दिया हुआ है, यहाँ पे कम्युनिटी दिया हुआ है, जेंडर दिया हुआ है, यहाँ पे मोबाइल नंबर भी दिया हुआ है। तो प्राइवेसी के रीजन से मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर इनका हाइड कर दिया है। तो ये एक बहुत ही अच्छा मैसेज आता है सभी आरआरसी को, जितने भी आरआरसीज हैं सभी आरआरसी को ये अपने स्तर से प्रयास करना चाहिए कि इस तरह से पैनल जारी करवाया जाए कि किसी भी स्टूडेंट के मन में किसी भी प्रकार का कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रह जाए। क्योंकि आपको पता होगा अभी कई आ, सारे आरआरसी के स्टूडेंट हैं वो किसी न किसी छोटी से छोटी या बड़ी से बड़ी चीज़ को लेकर के परेशान है कि सर हमें डाउट है कि हमारा जो ओबीसी का अलॉटमेंट हुआ है वो किस प्रकार से हुआ हमें समझ ही नहीं आ रहा। क्योंकि आज ही हमारे पास एक कॉल आई थी साउथ ईस्टर्न रेलवे कोलकाता के स्टूडेंट का, उनका कहना था कि हमारा जो टेबल नंबर पे, हमारे जो टेबल पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था वहाँ पे ओबीसी के एक भी स्टूडेंट का पैनल में नाम ही नहीं आया है। तो इसके बारे में आपका क्या ओपिनियन होगा आप हमें कमेंट करके जरूर से जरूर बताइएगा। क्या इसी तरीके से पैनल जारी करवाया जाना चाहिए या फिर पहले जो भी पैनल जारी करवाए गए हैं वो अपने अपने जगह पर बिल्कुल सही है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।